प्रदेश सरकार के खाद्यवपूर्थी मंत्री किशिन कपूर ने धरमशाला में की गई कॉंग्रिस की जिलास्त्रियर रैली को मज़ा करार दिया। उन्होंने कहा कि लोग सभा चुनावों में और विधान सभा चुनावों में कॉंग्रेस हर जगा हारी है और हार को छुपाने का अब प्रयास कर रही है। कॉंग्रेस की ये रैली विफल रही। उन्होंने कहा कि महंगाई के मुद्दे को लेकर कॉंग्रेस ने ये रैली की थी। लेकिन ये आक्रोश रैली उन्हें उस वक्त करनी चाहिए थी जब दालों की कीमत 200 रुपे से उपर थी। उन्होंने कहा कि महंगाई कॉंग्रेस के का आप लेना चाहती हैं यह सत्ता की लड़ाई के लिए कॉंग्रिस ड्रामा कर रही है और ड्रामा भी थाली बजा के कर रही थी अपराध के मुद्दे पर कपोर ने कहा कि सबसे अधिक अपराध कॉंग्रिस के कारेकाल में हुआ था उन्होंने कहा कि गुडिया मामला कॉंग्रेस के कारेकाल में हुआ था और कॉंग्रेस ने अपराधियों को बचाने का प्यास किया था और आज सभी अधिकारी जेन में है उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस के वक्त पुलिस अधिकारी अपराधियों को बचाने में लगे रहते थे लेकिन भाजपा के समय में सभी अधिकारी अच्छा काम कर रहे हैं और किसी भी सूरत में अपराधियों को नहीं बख्षा जाएगा गुडिया प्रकरन कब हुआ था और इह रेब के कैसिज मर्डर के कैसिज अगर ये देखे जाएं तो कॉनकरस के सासंकाल में बहुत जादा हुए है और उसी कारण कॉंग्रेस जो है वो चुनाभारी है और इनके समय में अपरादी अपराद करता था धड़ले से भाग जाता था भारती जनता पार्टी के सासनकाल में किसी नहीं अगर अपराद किया है चाए वो रेप का केस हो चाए मार्डर का केस हो उनको तुरंत पकड़ कर जेल की सलाखों में बंद गया है और कॉंग्रेस के समय में में पॉलिस के अधिकारी जो थे वो आईजी रेंक का ओफिसर एस पी ऐसे लोग जेल में गए किस कारण के क्योंकि अपरादियों को बचाने का सड़यंतर उन्होंने रचा था सिरी चैनल के लिए धरमशाला से निपजीत निपपी की रिपोर्ट